इस बात की तो हैरानी आप में से किसी को नहीं हुई होगी कि CBI को श्री सत्यपाल मलिक के पीछे छोड़ दिया बहुना ही था हैरानी इस बात की हमें तो हुई मुझे पूरा भरोसा है आपको भी हुई होगी कि ये करने में दस दिन क्यों लगा दिये साहब ने तबियत तो ठीक है साहब की हमारे दस दिन लग गए CBI को सत्यपाल मलिक जी को बुलाने में हमें बड़ी चिंता हो रही है साहब की या तो CBI और एजेंसीज अब सुननी रहे साहब की या सोचने में मजबूर हो गए कि करें या नहीं करें या गर्मी की छुटियां हो गई चले गए हमें नहीं मालूम क्या हुआ लेकिन दस दिन साहब को लग जाएं एजेंसीज को सत्यपाल मलिक जी के पीछे चोड़ने में ये हैरानी की बात है पूरा देश इंतजार कर रहा था और इंतजार कर रहा है कि पुलवामा पर जो खुलासा सत्यपाल मलिक जी जी ने किया ऊसके बाद सरकार की तरफ से कोई कुछ बोलेगा कोई तो मूप खुछेगा कोई जानकारी देगा कोई जवाब देगा कोई प्रतिक्रिया देगा क्योंकि सत्यपाल मलिक जी ने बड़ा स्पष्ट तोर पे कहा था की intelligence failure था सुरक्षा में चूक थी पांच विमान अगर मुहया करा दिये जाते जवानों को CRPF के तो ये आतंकी हमले से वो बच सकते थे सरकार ने वो विमान देने से इनकार कर दिया यह बात 2019 में 14 फरवरी की शाम को जब प्रधान मंत्री जी को फोन पर सत्यपाल मलिक जी ने बताई कि साब ये लापरवाही है ये चूक है जिसके चलते हमारे जवान शहीद हुए है तो प्रधान मंत्री जी ने उन्हें कहा तुम चुप रहो ये कोई और चीज है